Hello students, you are watching CMI Times. National Testing Agency, यानि की NTA ने J-E Main Entrance Exam की Official Website पर J-E Main Admit Card रिलीस कर दिये हैं, जिसे पूरे देश में प्रमुख, टेक्निकल और Engineering Colleges, Universities और Institutes में प्रवेश के लिए Eligibility Test के रूट में आयोजित किया जा रहा है. इस Academic Year में J-E Main Entrance Exam के Official Organizer NTA J-E Main Entrance Admit Card या Haul Ticket J-E Main के Website J-E Main.nic.in पर जारी करेंगे. प्रवेश पत्र में महतुपूर्ट डेटेल्स जैसे की Exam Center, Time, Name, Date of Birth, Gender, State Code of Eligibility और Category शामिल है. किसी भी विसंगती के मामले में जरूरी कारवाई के लिए ततकाल J-E Main सचेवाले CBSE से कम्मिनिकेट करें. Admit Card अपने J-E Main Registration की Validity के अधीन कैंडिडेट्स को प्रोविजनली जारी किया जाएगा. J-E Main 2019 का पहला एडिशन, जिसे अगले वर्ष से दो बार आयोजित किया जा रहा है. 6 जनवरी से 20 जनवरी 2019 तर कम्मिटर अधारे टेस्ट यानिकी CBT के रूप में आयोजित किया जाएगा. यदि कैंडिडेट्स NTA से नोटिफिकेशन के अनुसार वेब साइट से अपने Admit Card डाउनलोड करने में असमर्थ हैं, तो उन्हें 17 दिसंबर 2018 से 23 दिसंबर 2018 तक सामाने सुविधा के लिए NTA हेल्प लाइन से 10 बजे से शाम 5 बजे के बीच संपर करना चाहिए. JMAIN Admit Card डाउनलोड करने के लिए आप ये स्टेप्स फॉलोग कर सकते हैं. सबसे पहले विजिट दा ओफिशल वेबसाइट ऑफ JMAIN एक्जाम jmain.nic.in उसके बाद होम पेज पर मौजूद Admit Card लिंक पर क्लिक करें. नेक्स पेज पर आपको दो ओप्शन्स मिलेंगे. पहला, Download Admit Card through Application Number and Password और दूसरा, Download Admit Card through Application Number and Date of Birth. आप दोनों में से किसी एक पर क्लिक कर सकते हैं. उसके बाद, नेक्स पेज पर अपने Registration, Details आप एंटर कर सकते हैं और उन Details को Submit कर सकते हैं. फुर उसके बाद, नेक्स पेज से आप JMAIN Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं. और किसी भी मामले में इस Examination Center पर इसके duplicate जारी नहीं के जाएंगे.